ओशो दे लेक्चर अन्श मैं सुने एक अमरी की अपने दूपरी ने व्या करवाया एयो दस्वाँ व्यास सी जोदो दोवाने चर्च वेचे रेजिस्टर दे दसकत कीते जिमी उनाने दसकत कीते उने चर्च दे पादरी नूँ किया के नैं मैं तलाब जाने आ व्याद हुने दस्खत हुए ऐसंद पादरी भी हयरान रहे गया उन्हें किया कि तलाब मैं भी बहुत देखे है पर ये कुछ ज़्यादा जल्दी हो गया एक गर्ग कें ऐस तब ये तो व्यादे हस्ट आखरान दी स्याई भी नहीं सुची ये अपना रोब बुद खोना चौंद है, ये ता गल्ली गल्त शुरू होई, ये इसलिए मैं इदिनल जाना नहीं चौंदी, मैं इस चन जट्च नहीं पहना चौंदी, जई छोटी जी गल्ते चगड़ा हो सकत है, किसे ने दस्खत नू थोड़ा वड़ा कार देता, तुसी ज़रा जीवन दा निरिखन करो, कारन तय थे किसे नू भी पता नहीं कि क्यों चगड़े हो रहे है, ये कोई आदमी चगड़ा करना चौंद है, तो कारन लब लेंदे, कारना करके थोड़ा कोई चगड़ दे, बलके चगड़न लई कारन खोज लेंदे, फिर उखेंदा खोजना अपने ही अंदर, ज़़ो तुसी चगड़ा करन दी परविर्ती चुन देओ, उधो तुसी कोई वी कारन लब लेंदेओ, कोई वी कारन काराए, ते सबजी च लून काटे, बस कारन काफी है, तुसी थाड़ी वगा अमारी हालांके इन्नी जी गाले, थाड़ी जो तावला पन ना हुंदा था, शायद ही गलतों दिखाई भी न दिन्दी, तुड़ी लड़न दी उधो सुपता कारणी कोई वी कारन किल्ली बन जन्दे, फिर तुसी उते बज जन्देओ, गरारी फसालन देओ, कारणों तुसी बहुत वड़ा करके दसना शुरू कर दे देओ, ताके जम्यवारी भी अपने थे ना रहे, तुसी जम्यवारी भी दुजयां थे स्थोप दन देओ, मैं की करदा मजबूरी सी, दुजय ने मजबूर कर देता सी, तरवार